आज मैं आप लोगों के लिए कुछ वोकेबिलिरी लेकर आई हूँ यह वोकेबिलिरी पार्ट टू है इसमें हम लोग दस नए वर्ट सीखने वाले हैं वर्ट्स आर थ्रॉंग्स रिपल श्राइन जसल हेफ्टी ट्रामपल सर्ज स्टूप टर्नस्टाइल और क्वाड्राप् आप लोगों के लिए बहुत यूस्फुल होंगे इंग्लिश स्पीकिंग में आप लोगों को हेल्प करेंगे सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स स्टाट थ्रॉंग यानि भीड या जमगट पर एक्जामपल अथ्रॉंग ओफ ओफिसर्स सराउंड़ एम यानि Announcement sent a ripple of excitement through the crowd गोशना के माध्यम से भीड में उच्छा की लहर दोड़ गई सबी खुश हो गया Next one is Shrine Shrine means Mandir या कोई तीर्थ स्थान For example, this shrine is considered sacred to the Hindu god Vishnu या मंदिर Hindu भगवान Vishnu के लिए पवित्र माना जाता है Next one is Jostle, Jostle यानि धक्का देना या धकेलना For example, the horses need and jostled one another यानि घोडे हिन हिनाए और एक दूसरे को धक्के देने लगे Next one, Hefty, Hefty यानि पुष्ट या तगड़ा For example, five hefty men surrounded Sunil पाँच पुष्ट लोगों ने Sunil को घेर लिया या यह mistake हो गया है, please avoid it Trample, Trample means किसी को कुचलना या रौंदना For example, don't trample on the flowers फूलों को मत रौंदो ऐसे भी फूलों को रौंदना बहुत गलत बात होती है Next one is Surge Surge यानि लहर उठना या तेजी से चरना For example, a sudden surge in electricity damaged the computers बिजली में अचानक उचाल ने कम्प्यूटरों को छतिगरस्त कर दिया यानि voltage इतना ज़्यादा बढ़ गया कि computers जो है वो damaged हो गए Next one is Stoop Stoop यानि जुकना For example, she stooped down to hug the child बच्चे को गले लगाने के लिए जुक गई Next one is Turnstile Turnstile यानि घूमने वाला दर्वाजा ये दर्वाजा ये तो आप लोगोंने देखा ही होगा Example is You will be asked for your ticket as you enter the turnstile घूमने वाले दर्वाजे में प्रवेश करते ही आप से आपका ticket मांगा जाएगा जैसा कि हमेशा होता है Next one is Quadrapt Quadrapt यानि चौपाया यानि चार पैरों वाला For example My little girl likes to walk on her knees and hands like a quadrapt मेरी चोटी बच्ची अपने घुटनों और हाथों पर चौपाया जानवर की तरह चलना पसंद करती है यानि कि ये इस तरह से चल रही है जैसे कि चौपाया जानवर यानि चार पैरों वाले जानवर चलते हैं वैसे ही चलना ये पसंद करती है यानि क्रॉल करना पसंद करती है So I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए यूस फुल होगा If it is so, please like my video, share it to others also, those who need it And do subscribe my channel for further videos Thank you